Hello everyone, welcome to online study point. आज है 4 October और आज की इस वीडियो में हम फोर्थ ऑफ October से बनने वाले सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन ये डिस्कस करने वाले हैं। पर डे की पीडीएफ, इसके अलावा ऑडियो रिवीजन के लिए आप हमारे इस मोबाइल एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। इसके अलावा वन फोर्टी नाइन रुपीज़ में आप लोगों के लिए world geography plus Indian geography का ये जो कोर्स लॉन्च किया गया है, काफ़ी सारे स्टूडेंट कंफ्यूज होंगे कि ये वीडियो अभी तक अपलोड नहीं हो रहा है। देखिए, कल से पर डे ये जो वीडियो है वर्ल्ड प्लस इंडियन ज्योग्राफी का, जो कि हम सीक्वेंस से चल रहे हैं, ये कल से कंटिन्यूसली ग्यारह बजे अपलोड हो जाया करेगा, तो इसकी आप टेंशन बिल्कुल ना लेंगे। कुछ हम रैंडम सॉरी कुछ क्विक रिविज़न हम कर लेते हैं जो कि कल हमने ऑलरेडी पढ़ रखा है। भारत ने ऐसा फैसला किया है कि अगले साल के अंत तक यानी कि दो हज़ार बाईस के लास्ट तक ये ऑस्ट्रेलिया के साथ फ्री ट्रेड अग्रीमेंट ये करेगा। आईआईटी हैदराबाद ने हाल ही में कार्निया ट्रांसप्लांट का पहला ऑप्शन ये तैयार कर लिया है और क्रिएटर एजुकेशन प्रोग्राम हाल ही में भारत में फेसबुक के द्वारा लॉन्च किया गया है। बालाघाट के चिन्नौर चावल को अभी हाल ही में जीआई टैग मिला है जो कि मध्य प्रदेश में स्थित है। ड्रोन आधारित वन रोपण परियोजना की शुरुआत तेलंगाना के द्वारा की गई है। उत्तर प्रदेश का जो पहला वायु प्रदूषण नियंत्रण टावर है ये नोएडा में स्थापित किया जाना है। ग्लोबल अचीवर अवार्ड पाने वाली पहली एक्टर ये बन गई है दीपिका पादुकोण। भारतीय रिजर्व बैंक से संबंधित है PCA, P stand for prompt. Namami Gange का शुभंकर यानी कि मस्कट नियुक्त किया गया चाचा चौधरी को। स्टार्ट करते हैं आज का हमारा पहला और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। हाल ही में दुनिया में सबसे बड़े खादी राष्ट्रीय ध्वज का उद्घाटन कहाँ से किया गया है? तो इसका जो उद्घाटन है ये किया गया है लेह से। लेह में दुनिया का सबसे बड़ा खादी राष्ट्रीय ध्वज यानी कि नेशनल फ्लैग इसका उद्घाटन किया गया है जो कि हाथ से बनाया हुआ है। हाथ से बनाया हुआ ये तिरंगा है जिसका वजन लगभग चौदह सौ चौदह सौ किलोग्राम है, दो सौ पच्चीस फीट इसकी लंबाई है और चौड़ाई है एक सौ पच्चीस फीट। और इसका जो उद्घाटन है लेह में हमारे जो सेना प्रमुख हैं एम एम नरवणे और लद्दाख के जो एलजी हैं आर के माथुर, इन दोनों के ही द्वारा किया गया है। इस क्वेश्चन को ज़्यादा डिटेल में बताने की ज़रूरत तो है नहीं, बस यही है कि ये जो है सबसे बड़ा तिरंगा खादी का ये लेह में इसका उद्घाटन किया गया है। अब देखिए लद्दाख आप देख पा रहे हैं, ये है लेह। ऑप्शन भी मैंने कुछ ऐसे सेट किए हैं कि लद्दाख, लेह, जम्मू, इन सभी से रिलेटेड कुछ ना कुछ फैक्ट आप रिलेट कर सकें। जैसे कि सबसे पहले यदि हम बात करें लद्दाख की, तो देखिए लद्दाख में आप लोगों ने एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी के बारे में सुना होगा जो कि लद्दाख में स्थापित की जानी है। इसके अलावा बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा दुनिया का सबसे ऊंचा वाहन योग्य यानी कि मोटरेबल सड़क है जो ये लद्दाख में ही बनाया गया है। और भारत का पहला जियोथर्मल पावर प्लांट यानी कि भूतापीय ऊर्जा संयंत्र ये लद्दाख में ही स्थापित किया जाना है। भारत का पहला हंड्रेड परसेंट मतलब कि अपनी सभी वयस्क आबादी का हंड्रेड परसेंट टीकाकरण करने वाला पहला यूटी यानी कि केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख ही है। यदि हम बात करें जम्मू कश्मीर की, तो देखिए जम्मू कश्मीर में यानी कि श्रीनगर में आप कह सकते हैं झेलम नदी पर पहली क्रूज सर्विस की शुरुआत की गई है। और चिनाब नदी की यदि हम बात करें तो यहाँ दुनिया का सबसे ऊंचा रेल ब्रिज ये स्थापित किया जा रहा है। हिमाचल प्रदेश की यदि हम बात करें तो देखिए हिमाचल प्रदेश के काजा में दुनिया का सबसे ऊंचाई पर स्थित ई व्हीकल चार्जिंग स्टेशन ये स्थापित किया गया है। मैंने कल आप लोगों से दो इम्पॉर्टेंट सवाल पूछे थे। पहले का राइट आंसर चाइना था और दूसरे का राइट आंसर था असम। आप लोगों के लिए आज के दो इम्पॉर्टेंट सवाल हैं। मन्नार की खाड़ी में ऊर्जा द्वीप बनाने के लिए तमिलनाडु ने किस देश के साथ भागीदारी की है और पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव ने किस शहर में भारत का पहला एक्टिव स्मॉग टावर ये लॉन्च किया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में विदेश मंत्री सॉरी विदेश सचिव हर्षवर्धन श्रृंगला ने किस देश के चार दिवसीय दौरे पर ये रवाना हुए हैं? देखिए विदेश मंत्री आप जानते ही हैं, ये कौन है? एस जयशंकर। और विदेश सचिव ये है हर्षवर्धन श्रृंगला। हर्षवर्धन श्रृंगला ये भी हाल ही में श्रीलंका के चार दिवसीय दौरे पर रवाना हुए हैं। अब श्रीलंका इस समय काफ़ी ज़्यादा चर्चे में भी है, आप इन्हें देख पा रहे हैं, ये है हर्षवर्धन श्रृंगला। अच्छा, श्रीलंका ये क्यों चर्चे में है? तो ये इस समय खाद्य आपातकाल से जूझ रहा है। यहाँ के जो प्रेसिडेंट है गोटबाया राजपक्षे, इन्होंने श्रीलंका में खाद्य आपातकाल की घोषणा कर दी है। रीज़न क्या है? क्योंकि श्रीलंका में विदेशी मुद्रा भंडार ये समाप्त हो चुका है। और यदि आप कुछ कुछ बेसिक रिलेट कर सकें तो चाइना ये पूरी तरह से कब्जा करना चाह रहा है श्रीलंका में। हालांकि यदि देखा जाए तो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के माध्यम से, इसके अलावा यदि देखा जाए तो कोलंबो में यदि किसी पोर्ट के डेवलपमेंट का कार्य हो, इसके अलावा यहाँ हम्बनटोटा पोर्ट ऑलरेडी चाइना ने श्रीलंका से निन्यानवे साल के लिए लीज पर ले रखा है। तो चाइना की कुछ स्ट्रैटेजी आप कह सकते हैं कि किसी तरह कहीं ना कहीं श्रीलंका को हड़पने की या कुछ हिस्सा इसका कुछ हिस्सा इसका हड़पा जा सके। ऐसे में भारत भी चाहेगा, क्योंकि यदि देखा जाए तो ये निकटतम पड़ोसी है भारत का, तो भारत के संबंध इसके वैसे तो अच्छे रहे थे, लेकिन चाइना है जो ये मतभेद कराने का कार्य बीच-बीच में कर चुका है। हालांकि अभी जो हर्षवर्धन श्रृंगला है ये गए हैं श्रीलंका, तो श्रीलंका में इसके उत्तरी प्रांत की जो राजधानी जाफना, इसका ये दौरा करेंगे। क्योंकि यदि देखा जाए तो जाफना में क्या है, तमिल अल्पसंख्यकों का वर्चस्व है, यानी कि जो तमिल है यहाँ अल्पसंख्यक ज़्यादा पाए जाते हैं। अब तमिलों का और श्रीलंका का ये जो पूरा मैटर है, हो सकता है आप लोगों को याद भी होगा यदि आप रिलेट कर सके श्रीलंका गृह युद्ध। इसमें क्या हुआ था कि श्रीलंका में जो बहुसंख्यक सिंहला हैं और वहाँ जो अल्पसंख्यक तमिल हैं, इन दोनों के बीच में एक तरह का गृह युद्ध था, जिसके बाद तमिलों का काफ़ी ज़्यादा विरोध किया गया। और इसमें भारत की एक गलती ये भी हो गई थी कि भारत ने इसमें श्रीलंका का सपोर्ट कर दिया था, जो कि तमिल के खिलाफ था। ऐसे में आप लोगों ने ये भी सुना होगा कि जब ये सारा विवाद चल रहा था उस समय जब राजीव गांधी जी तमिलनाडु गए थे, तब उनकी मतलब कि मानव बम के द्वारा उनकी हत्या कर दी गई थी। तो ये पूरा विवाद कहीं ना कहीं इससे रिलेटेड है, तमिल अल्पसंख्यकों का, फिर यहाँ तमिलों का जो गृह युद्ध हुआ था, मतलब कि श्रीलंका का, इन सभी का। तो यदि देखा जाए तो ये जाफना में तमिल अल्पसंख्यकों का जहाँ वर्चस्व है, यहाँ दौरा करने जा रहे हैं। और इस समय जो श्रीलंका की स्थिति बनी हुई है, इसे लेकर के यहाँ के प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर से वार्ता करेंगे हर्षवर्धन श्रृंगला। श्रीलंका से रिलेटेड कुछ बेसिक फैक्ट की यदि हम बात करें तो commercial capital Colombo, executive capital Jayawardenepura Kotte. President prime minister के नाम लिखे ही हैं, Gotabaya Rajapaksa president, Mahinda Rajapaksa prime minister. और भारत श्रीलंका के बीच में एक स्ट्रेट है जिसे आप पाक स्ट्रेट के नाम से जानते हैं। गल्फ ऑफ मन्नार की लोकेशन आप यहीं देख सकते हैं। आप यदि फर्स्ट टाइम चैनल को विजिट कर रहे हैं तो ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, साथ ही बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि आप लोगों को हमारे सभी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के एक जिला एक उत्पाद यानी कि one district one product, short में आप इसे ओडीओपी योजना कहते हैं। इसका ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? तो हाल ही में जो बॉलीवुड अभिनेत्री है कंगना रनौत, ये नियुक्त की गई हैं वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट की ब्रांड एम्बेसडर उत्तर प्रदेश में। अब देखिए ये जो उत्तर प्रदेश की योजना है ये वर्ल्ड वाइड काफ़ी ज़्यादा चर्चे में रही है और बहुत फेमस योजना रही है। इसके तहत होता इसके तहत होता क्या है कि उत्तर प्रदेश के एक जिला यानी कि एक डिस्ट्रिक्ट के किसी एक प्रोडक्ट को चुना जाता है और पूरी तरह से इस पर ध्यान रखा जाता है। ध्यान रखा जाता है कहने का मतलब है कि उस प्रोडक्ट को पूरी तरह से फेमस कैसे बनाया जाए या किस तरह उसे लोग पसंद कैसे कर सकते हैं, उसे एक अंतर्राष्ट्रीय पहचान कैसे मिले और अंतर्राष्ट्रीय पहचान मिलेगी तो उसका एक्सपोर्ट कैसे बढ़ाया जाए, इस पर केंद्रित ये योजना है। तो इसमें आप बिल्कुल कंफ्यूज ना हो, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट ये है उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट की, जबकि आप लोगों ने एक और योजना सुनी होगी वन ब्लॉक वन प्रोडक्ट, ये है हरियाणा गवर्नमेंट की। तो दोनों अलग अलग योजनाएं हैं। यहाँ हम बात कर रहे हैं वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट की, तो इसे आप जैसे रिलेट कर सके, वन डिस्ट्रिक्ट का मतलब कि जैसे कि उत्तर प्रदेश का झांसी है, झांसी एक जिला हो गया, इसका एक प्रोडक्ट हमने ले लिया स्ट्रॉबेरी, इसी को लेकर के स्ट्रॉबेरी फेस्टिवल आयोजित किया गया था। उद्घाटन योगी आदित्यनाथ यहाँ के मुख्यमंत्री हैं जो कि इन्होंने किया था। फिर उत्तर प्रदेश का जो कुशीनगर है, कुशीनगर में आयोजित किया गया था केला महोत्सव। वैसे यहाँ की राजधानी लखनऊ, लखनऊ में आयोजित किया गया था गुड़ महोत्सव, एक डिस्ट्रिक्ट के एक प्रोडक्ट को पहचान देने के लिए। ये समझ गए आप लोग। तो अब यदि हम बात करें उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है, मुख्यमंत्री आप जानते हैं योगी आदित्यनाथ, राज्यपाल आनंदीबेन पटेल। बहराइच में महाराजा सुहेलदेव स्मारक का उद्घाटन हाल ही के दिनों में किया गया था। और यदि आप देख पा रहे हैं तो ये है बलिया, जहां उज्ज्वला योजना की शुरुआत की गई थी, जबकि उज्ज्वला 2.0 इसकी शुरुआत उत्तर प्रदेश के ही महोबा से की गई है। यहाँ बात की जा रही है ब्रांड एम्बेसडर की। वंदना कटारिया हॉकी से रिलेटेड है, इन्हें भी हाल ही में उत्तराखंड का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया।
और मीराबाई चानू जिन्होंने अभी टोक्यो ओलंपिक में सिल्वर मेडल अपने नाम किया था, इन्हें एडिडास के द्वारा स्टे इन प्ले अभियान का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। जबकि अवनी लेखरा अभी जो टोक्यो पैरालंपिक हुए थे इसमें इन्होंने भारत को पहला गोल्ड दिलाया था, शूटिंग से रिलेटेड है। इन्हें राजस्थान गवर्नमेंट के द्वारा बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन है, भारत के पहले खेल मध्यस्थता केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो इसका उद्घाटन अभी हाल ही में किया गया है अहमदाबाद में, जो कि गुजरात में स्थित है। अब ये है भारत का पहला खेल मध्यस्थ मध्यस्थता केंद्र। अब मध्यस्थता क्या होती है? मान लीजिए दो व्यक्तियों के बीच में मनमुटाव है, आप और आपके दोस्त के बीच में, ये मैं फॉर एग्जांपल बता रही हूँ। अब आप दोनों को सुलह करनी है तो इसके लिए कोई ना कोई मध्यस्थता करने आएगा, कोई ना कोई मीडिएटर बनेगा ताकि आप लोगों की बात आसानी से हो सके। तो मान लीजिए ये व्यक्ति ये बन गए यहाँ पर मीडिएटर, तो आसानी हो गई आप लोगों को बात करने में और मुद्दा भी है जो ये सुलझ गया। तो स्पोर्ट्स से रिलेटेड यदि कोई मुद्दा आता है तो इसके निराकरण के लिए ये जो मध्यस्थता केंद्र है इसका अनावरण किया गया है अहमदाबाद में। अहमदाबाद जो कि साबरमती नदी के किनारे बसी हुई है और इसी अहमदाबाद में दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम जो कि अब नरेंद्र मोदी स्टेडियम के नाम से जाना जा रहा है, यहाँ ये स्थापित किया गया है। यहाँ बात की जा रही है भारत के पहले की, तो यहाँ मैंने टोटल दस पॉइंट लिख रखे हैं जो कि भारत में पहला है और current से रिलेटेड है। भारत का पहला डॉग पार्क हैदराबाद में स्थापित किया गया है। हैदराबाद मूसी नदी के किनारे स्थित है। जबकि उत्तर भारत का पहला डॉग पार्क चंडीगढ़ में स्थापित किया गया है। भारत का पहला गार्बेज कैफे अंबिकापुर छत्तीसगढ़ में, भारत का पहला ई कचरा क्लिनिक भोपाल मध्य प्रदेश में, भारत की पहली ड्राइवरलेस मेट्रो ट्रेन दिल्ली से लॉन्च की गई, जबकि भारत की पहली ड्राइवरलेस मेट्रो कार ये बैंगलोर से लॉन्च की गई थी रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी के द्वारा। भारत का पहला अंडर वाटर टनल मुंबई में बनाया जा रहा है। भारत की पहली गर्ल्स फुटबॉल एकेडमी बैंगलोर में, भारत का पहला चमड़ा पार्क यानी कि लेदर पार्क कानपुर में, भारत का पहला एलिफेंट हॉस्पिटल मथुरा में और भारत का पहला समुद्री संग्रहालय ये लोथल गुजरात में स्थापित किया गया है। तो ये सारी चीज़ें आप कनेक्ट करके याद रख सकते हैं और चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के अलीबाग के सफ़ेद प्याज को जीआई टैग मिला है? तो देखिए ये जो सफ़ेद प्याज है जो कि रिलेटेड है महाराष्ट्र के अलीबाग से, इसे अभी हाल ही में जीआई टैग मिल चुका है। हाल ही के दिनों में हम लोगों ने काफ़ी सारे प्रोडक्ट डिस्कस कर रखे हैं। ये तो आप जानते ही हैं कि किसी भी प्रोडक्ट को जीआई टैग क्यों दिया जाता है, इसका क्या महत्व है, ये सारी चीज़ें हम डेली ही डिस्कस करते हैं। यहाँ हम बात कर रहे हैं कि अलीबाग का ये जो सफ़ेद प्याज है जिसे जीआई टैग मिल चुका है, इसमें औषधीय गुण है जो कि हार्ट डिसीज, कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल करने और इंसुलिन के निर्माण के लिए उपयोगी होती है। अब यहाँ मैंने कुछ current के जीआई टैग प्राप्त प्रोडक्ट के नाम लिख रखे हैं ताकि आप कुछ रिलेट कर सकें। जम्मू कश्मीर के दो प्रोडक्ट हैं, एक तो विलो क्रिकेट बैट है, दूसरा है गुच्छी मशरूम और केसर को भी जीआई टैग मिला। नागालैंड का नागा खीरा, मणिपुर का काला चावल, सिक्किम का डल्ले खुरसानी मिर्च, तमिलनाडु का डिंडीकुला ताला का डांगी साड़ी, पंचतीर्थम प्रसाद। कल हमने डिस्कस किया था। देखिए यहाँ चित्तूर चावल लिखा है, ये है चिन्नौर चावल।
मध्य प्रदेश के बालाघाट से रिलेटेड है और कड़कनाथ मुर्गा ये रिलेटेड है मध्य प्रदेश के झाबुआ से। इन दोनों को ही जीआई टैग मिला। हालांकि कड़कनाथ मुर्गा को तो 2018 में मिला, रिसेंटली मिला है चित्तौर चिन्नौर चावल को। महाराष्ट्र का चीकू पालगढ़ से रिलेटेड है, जिसका पहली बार एक्सपोर्ट किया गया ब्रिटेन को, और अल्फांसो आम, इन्हें भी जीआई टैग मिला है। तो आप चाहें तो इसका भी स्क्रीनशॉट लेकर के रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के तीन जिलों को अशांत क्षेत्र घोषित किया गया है? तो हाल ही में केंद्र सरकार के द्वारा अरुणाचल प्रदेश के तीन जिलों को अशांत क्षेत्र घोषित किया गया है। अब ये तीन जिले उतने इंपॉर्टेंट नहीं है, बस रीज़न ये है कि यहाँ कुछ उग्रवादी घटनाएं हो रही थी, जिसके कारण कानून व्यवस्था को यहाँ बनाए रखने के लिए यहाँ इसे अशांत क्षेत्र घोषित किया गया है। इसके तहत होगा क्या कि अब सेना के जो जवान हैं ये कानून तोड़ने वालों पर गोली भी चला सकेंगे, इसका इन्हें अधिकार मिल गया है। आप इसे ऐसे रिलेट कर सकते हैं, मैंने पहले भी बताया था, जैसे नागालैंड है, नागालैंड में अभी हाल ही में अफ्सपा की अवधि बढ़ाई गई। अफ्सपा यानी कि armed forces special power act, ये होता क्या है तो देखिए पूर्वोत्तर भारत में यदि देखा जाए तो मोस्टली राज्यों में यहाँ चाइना का प्रभाव रहा ही है, क्योंकि चाइना इसके साथ सीमा साझा करता है। और यदि देखा जाए तो यहाँ के लोग हैं, यहाँ के जो लोग हैं ये इस हद तक आ गए थे, मतलब कि इनकी मेंटालिटी कि ये भारत को, सॉरी, ये खुद को भारत का हिस्सा भी नहीं मानते थे। ऐसे में आप लोगों ने हाल ही के दिनों में अलग से नागालिम बनाने की मांग को सुन रखा है, कार्बी एंगलोंग वाला मुद्दा आप लोगों ने सुन रखा है। तो ये सारी चीज़ें, गतिविधियां हैं जो यहाँ की ना हो, इस कारण यहाँ अशांत क्षेत्र से घोषित किया जाता है और पूरा जो कार्यभार है ये सशस्त्र बल को दे दिया जाता है। जिसके तहत होता क्या है कि जो सेना के जवान हैं ये किसी भी के घर में घुस करके बिना किसी वारंट के यहाँ चेकिंग कर सकते हैं कि किसी भी तरह की यहाँ कोई गतिविधि तो नहीं हो रही है, ऐसी गतिविधि जो कि नहीं होनी चाहिए। पूरा पूरा अधिकार इनके हाथ में आ जाता है और जो कोई भी इसका उल्लंघन करता है इसे गोली चलाने का अधिकार भी इन्हें मिल चुका है। फिलहाल यहाँ हम बात कर रहे हैं अरुणाचल प्रदेश की, जहाँ के तीन जिलों को अशांत घोषित किया गया है। अरुणाचल प्रदेश की राजधानी है ईटानगर, मुख्यमंत्री है पेमा खांडू, राज्यपाल है बी डी मिश्रा। बहुत दिनों से मैंने आप लोगों को इंपॉर्टेंट पहाड़ियाँ नहीं याद करवाई हैं जो कि इस क्षेत्र से रिलेटेड है। यदि हम स्टार्ट करें अरुणाचल प्रदेश से ही तो आपने क्या याद रखा था? डाफला, मिशमी। नीचे आएंगे तो पटकाई बुम। नागालैंड में नागा हिल, फिर मिजोरम में मिजो हिल्स, फिर यहाँ मेघालय से तीन आप लोगों ने इंपॉर्टेंट याद रखी थी, गारो खासी जयंतियाँ। हाल ही के दिनों में अरुणाचल प्रदेश के द्वारा कृषि से रिलेटेड दो योजनाएं हैं, जैसे कि एक तो बागवानी से है, एक कृषि से है, आत्मनिर्भर कृषि योजना और आत्मनिर्भर बागवानी योजना। इसकी शुरुआत हाल ही में अरुणाचल प्रदेश के द्वारा की गई है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में सेक्रेट पोर्टल किस मंत्रालय ने लॉन्च किया है? तो यह भी हाल ही में सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया है। किसके लिए? तो जो वृद्ध जन है यानी कि ओल्डर पर्सन के लिए इन्हें लॉन्च किया गया है। यहाँ सेक्रेट की फुल फॉर्म बनती है Senior able citizens for re employment in dignity. कहने का मतलब है कि जो वरिष्ठ नागरिक हैं, जो कि रोजगार की तलाश में है और जो नौकरी करना चाहते हैं, उन्हें एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कराने के लिए इस तरह का पोर्टल लॉन्च किया गया है, ताकि ये सम्मानजनक, मतलब कि खुद के दम पर यदि कोई कमाना चाहते हैं तो इन्हें ईजिली एक प्लेटफॉर्म मिल सके। और सवाल ये भी बनता है कि इस पोर्टल के अंतर्गत, मतलब कि वृद्धजनों के लिए तो ठीक है, लेकिन इसमें कौन-कौन रजिस्ट्रेशन कर सकता है? 60 साल या उससे अधिक उम्र के नागरिक जो कि नौकरी करना चाहते हैं वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसी के लिए पोर्टल लॉन्च किया गया है सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा। कुछ तीन पोर्टल मैंने लिख रखे हैं। मधु क्रांति पोर्टल कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने लॉन्च किया, ई श्रम पोर्टल नरेंद्र मोदी जी ने, और उन्नति पोर्टल ये भी रोजगार के अवसर की तलाश के लिए आप कह सकते हैं नीति आयोग के द्वारा कुछ समय पहले ही लॉन्च किया गया था। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में एलआईसी के सीएमडी का पदभार किसने संभाला है? तो हाल ही में जो बीसी पटनायक है, जिनकी इमेज आप देख पा रहे हैं, इन्होंने संभाल लिया है एलआईसी यानी कि life insurance corporation of India, इसके सीएमडी का कार्यभार। एलआईसी की स्थापना 1 सितंबर 1956 में हुई, हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में स्थित है। हालांकि इसे ज़्यादा डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बस अपॉइंटमेंट की बात है। वैसे ही सी विजय कुमार हाल ही में हिंदुस्तान कंप्यूटर लिमिटेड यानी कि एचसीएल के सीईओ बनाए गए हैं। अभी एक सरकार ये फिर से प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया इसके अध्यक्ष बन गए हैं। और शक्तिकांत दास ये तो आप जानते ही हैं, ये हैं आरबीआई के प्रेजेंट टाइम में हमारे गवर्नर। अच्छा, कमेंट बॉक्स में आप लोग ये बताएंगे कि शक्तिकांत दास ये किस क्रम के गवर्नर है आरबीआई के। अगला क्वेश्चन है, my life in full work family and our future, इस किताब के लेखक कौन है? तो ये जो किताब है हाल ही में इंदिरा नूई के द्वारा लिखी गई है। यहाँ इंद्र लिखा है, ये इंदिरा वैसे इनको बोला जाता है, इंदिरा नूई के द्वारा लिखी गई है। और इसमें इन्होंने अपनी लाइफ के काफ़ी सारे एक्सपीरियंस शेयर किए हैं। और ये हैं कौन? तो पे-, पेप्सिको का नाम आप लोगों ने सुना होगा, इसी की ये पूर्व सीईओ रह चुकी हैं इंदिरा नूई। वैसे ही आप अदर ऑप्शन को रिलेट कर सकते हैं। अभिजीता गुप्ता जो कि मैथिली शरण गुप्त जी इनकी परपोती है, दुनिया की सबसे युवा यानी कि सबसे कम उम्र की लेखिका इन्हें घोषित किया गया। हाल ही में इनकी एक किताब लॉन्च हुई थी happiness all around. Arundhati Bhattacharya हाल ही में इनकी किताब लॉन्च हुई, आज़ादी किताब का नाम है। और इनकी एक प्रसिद्ध किताब है गॉड ऑफ स्मॉल थिंग, जिसके लिए इन्हें उन्नीस सौ संतानवे में मैन बुकर प्राइज से सम्मानित किया जा चुका है। प्रसिद्ध अभिनेत्री हैं नीना गुप्ता, जिनकी एक आप कह सकते हैं ऑटोबायोग्राफी है सच कहूँ तो, ये भी हाल ही में लॉन्च हुई है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में रुपिंदर पाल सिंह ने संन्यास की घोषणा की है, ये किस खेल से संबंधित थे? तो रुपिंदर पाल सिंह जिनकी इमेज आप देख पा रहे हैं ये संबंधित थे हॉकी से, जिन्होंने हाल ही में संन्यास लेने की घोषणा कर दी है। और वैसे इनके करियर की यदि हम बात करें, 13 साल लंबा इनका हॉकी का करियर रहा है, जिसमें कि 223 मैचों में इन्होंने भारतीय हॉकी टीम को रिप्रेजेंट किया है।
और अभी जो टोक्यो ओलंपिक संपन्न हुए हैं, आप जानते ही हैं, जो मेंस हॉकी टीम रही थी इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम किया, यानी कि कांस्य पदक, इसका भी ये हिस्सा रहे थे। अब देखिए यहाँ बात की जा रही है हॉकी की, तो कुछ बेसिक फैक्ट हॉकी से रिलेटेड हम डिस्कस कर लेते हैं। जैसे कि ओलंपिक में ही यदि हम बात करें तो भारत ने सबसे ज़्यादा मेडल, या आप कह सकते हैं आठ गोल्ड मेडल, ये हॉकी में ही जीते हैं। इसके अलावा भारतीय हॉकी टीम के कैप्टन कौन है? मनप्रीत सिंह। और आप क्या रिलेट कर सकते हैं, हॉकी के जादूगर किन्हें कहा जाता है? मेजर ध्यानचंद को। हाल ही के दिनों में भारत का जो सर्वोच्च खेल अवार्ड है, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, इसका नाम मेजर ध्यानचंद के नाम पर करने की घोषणा की गई है। इसके अलावा भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम ये उड़ीसा के राउरकेला में स्थापित किया जा रहा है। और इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन यानी कि F I H men's hockey world cup जो कि 2023 में होना है, इसे भी ओडिशा होस्ट करेगा। मैंने कल आप लोगों से जो सवाल पूछा था इसका राइट आंसर क्या था? इसका राइट आंसर था Twitter. आप लोगों के लिए आज का सवाल है, पिंक बॉल क्रिकेट में टेस्ट शतक बनाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? इसका जो भी आंसर कमेंट बॉक्स में बताएंगे। वीडियो यदि पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.